नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, सावन में सुख समृद्धि के लिए तुलसी के साथ लगाए ये पौधे माने गए हैं बेहद शुभ। इनको लगाकर आप अपने जीवन में हर प्रकार की खुशियों को प्राप्त कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, तुलसी के पौधे को घर में लगाना वेद पुराणों में बहुत ही शुभ माना गया है। घर में तुलसी के पौधे की रोजाना पूजा अर्चना की जाती है। माना जाता है कि इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर में कभी भी सुख समृद्धि और धन धान्य की कमी नहीं होती है। घर के भीतर उत्तर पूर्व दिशा की ओर तुलसी का पौधा लगाने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। साथ ही स्वास्थ्य के लिहाज से भी तुलसी की पत्ती काफ़ी फायदेमंद होती है। लेकिन वास्तु के अनुसार घर में तुलसी के पौधे के अलावा और भी कई पौधे लगाने का महत्व है, जिसे घर में लगाने से शुद्ध और सकारात्मक वातावरण बन जाता है। जाने सावन के महीने में तुलसी के अलावा किन पौधों को लगाना शुभ माना गया है। धतूरे का पौधा। वेद पुराणों में धतूरे को भगवान शिव का प्रसाद माना गया है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक धतूरे में भगवान शिव का वास होता है। माना गया है कि मंगलवार और रविवार को धतूरे का पौधा लगाने से भगवान शिव की कृपा बरसती है और घर में धन संपत्ति की वर्षा होती है। केले का पौधा। घर में केले का पौधा लगाना शुभ माना जाता है। इससे घर की नेगेटिविटी समाप्त होती है। हालाँकि ये भी कहा जाता है कि तुलसी और केले का पौधा एक साथ नहीं लगाना चाहिए। घर के मेन गेट पर बाईं ओर तुलसी का पौधा और दाईं ओर केले का पौधा लगाया जा सकता है। चंपा का पौधा। वास्तु के मुताबिक सावन के महीने में घर में चंपा का पौधा लगाना बहुत ही फायदेमंद होता है। चंपा के पौधे को घर में उत्तर पश्चिम दिशा में लगाने का खास महत्व है। माना जाता है कि चंपा के पौधे को रोपने से परिवार में कभी कलह नहीं आती और चारों तरफ से लाभ प्राप्त होता है। शमी का पौधा। सावन के माह में शमी के पौधे को घर में लगाने से परिवार के सदस्यों को लाभ होता है। इसकी पूजा करने से एक तरफ शनिदेव की कृपा प्राप्त होती है तो वहीं दूसरी तरफ घर के लोगों में सुख शांति भी बनी रहती है।
आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।